Hello friends, I am Chanchal and today we discuss Nicosia model. Nicosia model एक कंज्यूमर बिहेवियर का एक मॉडल है, जो सबसे पहले किस, जो दिया था, जिसका फाउंडर है फ्रांसिस्को निकोसिया। उन्होंने कब दिया था? 1968 में इस मॉडल को दिया था। उन्होंने इस मॉडल को एक फ्लो चार्ट के तरीके से बताया था, जो फ्लो चार्ट मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है। सबसे पहले उन्होंने दिया था मैसेजिंग, मार्केटिंग मैसेज, मतलब हमें हमारे कंज्यूमर को क्या दिखाना है, हमें क्या मैसेज डिलीवर करना है उनको। सबसे पहले उन्होंने ये बताया था। सबसे पहले उन्होंने मैसेज क्या दिया, मार्केटिंग मैसेज, मतलब हम क्या मैसेज डिलीवर करना चाहते हैं। आप एक पर्सन हो जिसको अपनी एक एडवर्टीजमेंट, सबसे बेस्ट एग्जांपल इसका आता है एडवर्टीजमेंट का। <coughs> सॉरी फॉर that. एडवर्टीजमेंट क्या है, मतलब एडवर्टीजमेंट किस चीज़ की करना चाहते हैं हम, क्या चीज़ हम बेचना चाह रहे हैं। लाइक फेयर एंड लवली का मैंने, मैंने यहाँ पे एग्जांपल लिखा हुआ है, फेयर एंड लवली का एग्जांपल हम यहाँ पे पूरे, अ, इस फ्लो चार्ट को हम किससे समझेंगे, फेयर एंड लवली के एग्जांपल से। तो फेयर एंड लवली में क्या होता है, मार्केटिंग मैसेज, वो क्या दिखाना चाहते हैं, वो ये दिखाना चाहते हैं अगर आप फेयर एंड लवली यूज़ करोगे तो आपकी स्किन का कलर जो है वो ब्राइट हो जाएगा, कलर करेक्शन हो जाएगा, कलर ब्राइट हो जाएगा, आपको ज़्यादा सुंदर दिखोगे आप, ये दिखाना चाहते हैं। देन हमारा सेकंड फील्ड, ये हमारा फर्स्ट फील्ड, हमने कंज्यूमर को एक मैसेज दिखा दिया, एक मास मार्केटिंग कर दी, मतलब एडवर्टीजमेंट कर दी बहुत बड़े लेवल पे। नाउ हमारा सेकंड स्टेप स्टार्ट होता है सेकंड फील्ड। इन्होंने यहाँ पे फोर फील्ड्स में डिवाइड किया हुआ है। हमारे सेकंड फील्ड में आता है कंज्यूमर परसेप्शन। कंज्यूमर परसेप्शन मतलब कि कंज्यूमर उसको किस वे में लेता है, किस वे में उसको, अ, समझता है, वो होता है हमारा कंज्यूमर परसेप्शन। लाइक मुझे किसी ने एक, अ, चेयर दिखाई तो मैं उस चेयर को किस तरीके से अपने माइंड में परसीव करती हूँ, किस तरीके से उस चीज़ को सोचती हूँ, किस तरीके से उस चीज़ को देखती हूँ। फेयर एंड लवली है, उन्होंने दिखाया, मेरा पहले से ही बहुत ब्राइट कलर है, तो मैं उसको क्या समझूंगी, मेरे लिए यूजलेस है, फेयर एंड लवली का मेरे लिए कोई यूज़ नहीं है। तो ये क्या है, ये मेरी परसेप्शन हुई उस प्रोडक्ट के लिए। या फिर कुछ एक अवेयर कंज्यूमर की आपका जो कलर है आप उस कलर से प्यार करते हो तो आपको ये क्रीम्स बेफालतू की लगती है, ये मेरा परसेप्शन है। उस परसेप्शन के बिहाफ पे मेरा एटीट्यूड होगा, एटीट्यूड जनरेट होगा। एटीट्यूड क्या होगा मेरा कि मेरे लिए यूजफुल, यूजलेस है, सॉरी, मेरे लिए किसी काम की नहीं है। या कुछ एक पर्सन के लिए यार मैं कितनी गंदी लगती हूँ, मैं काली हूँ, मेरा सांवला कलर है, तो मुझे ये चाहिए क्रीम, मुझे यूज़ करना है इस क्रीम को, तो क्या एटीट्यूड फॉर्म हो गया कि हाँ उसके लिए एक पॉजिटिव एटीट्यूड हो गया, हो गया मेरा कि मैं कोई परचेज़ करना है, मैं कोई लेना ही लेना है। देन इवेलुएट करना। इवेलुएट करना मतलब हम अपने, हमने एक कंज्यूमर हमने एज अ कंज्यूमर उसके कैसे परसीव किया परसेप्शन कैसी बनाई हमने अपने माइंड में, फिर उसके बिहाफ पे हमारा एटीट्यूड क्या रहा, उस एक प्रोडक्ट के रिगार्डिंग हमारा एटीट्यूड कैसा रहा, पॉजिटिव एटीट्यूड रहा या नेगेटिव एटीट्यूड रहा, उस एटीट्यूड और परसेप्शन के बेस पे हम उस प्रोडक्ट को इवेलुएट करेंगे। उस प्रोडक्ट को सबसे पहले हम क्या करेंगे, उसको सर्च करेंगे, लोकल मार्केट में सर्च करेंगे कि वो अवेलेबल है या नहीं है, या फिर एक्सक्लूसिव फ्लिपकार्ट या अमेज़ोन पे ही मिलेगा मुझे। लाइक कई ऐसे स्मार्ट स्मार्टफोन होते हैं जो मुझे सिर्फ सॉरी स्मार्टफोन हो गया या फिर एस क्यू नाम का एक कंपनी है, वो सिर्फ आपको पर्पल डॉट कॉम पे ही मिलेगा, क्योंकि आजकल मैंने उसका प्रोडक्ट यूज़ किया है, इट्स वेरी नाइस. सो एकदम से मेरे माइंड में रिकलेक्ट हुआ, मतलब उसके प्रोडक्ट काफ़ी अच्छे हैं, मैं आपको भी रेकमेंड करती हूँ, गर्ल्स ट्राई ज़रूर करना। ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, बट जो उसकी काजल है, मैं बेसिकली उसकी काजल का बताऊंगी, वो काफ़ी स्मूदी है, आपके वन स्वाइप में आपकी आईज़ पे काजल लग जाता है, काफ़ी अच्छी है। तो मैंने क्या किया, इवेलुएट किया, मैंने सबसे पहले अपनी परसेप्शन बनाई कि वो अच्छी है, देन एटीट्यूड फॉर्म किया, हाँ एक पॉजिटिव एटीट्यूड बनाया, देन उसको इवेलुएट किया, देन इवेलुएट करने के बाद क्या किया, परचेज़ किया, परचेज डिसीजन लिया, मतलब मैंने उसको ऑनलाइन ऑर्डर कर दिया और उसको मंगवा लिया। देन उसके बाद मैंने उसको कंज्यूम किया, खुद यूज़ करके देखा। उस खुद यूज़ करने में मेरा एक तो मैंने सुना था, इसमें मैं एग्जांपल लेती हूँ फ्रेंड्स का, मैंने मेरे फ्रेंड से सुना था कि हाँ एस क्यू का काजल काफ़ी अच्छा है। मेरे तीन चार फ्रेंड्स ने मुझे रेकमेंड किया कि यार तू भी ट्राई करके देख, तू भी ट्राई करके देख। देन मैंने उनकी उनको देख के खुद ही वेलवेट किया, हाँ कि शायद वो सही कह रहे हैं, खुद को मेरे को पसंद आया, मैंने परचेज डिसीजन लिया, मैंने उसको ख़रीदा, देन कंज्यूम किया उसको। अगर मुझे वो कंजप्शन कंज्यूम करके अच्छा फील हुआ, मुझे लगा कि हाँ भाई जो उन्होंने कहा था वैसा है। मार्केटिंग मैसेज में हमारा कोई भी चैनल आ सकता है, ज़रूरी नहीं है कि आपका सिर्फ एडवर्टीज़मेंट आए, इसमें काफ़ी चैनल्स हम इंक्लूड कर सकते हैं, पर्सनल सेलिंग इंक्लूड होती है। लाइक यूट्यूब पे आपने कोई वीडियोस देख ली है, वो भी तो एक तरीके की मार्केटिंग है, वो लोग उसको पैसा दे रहे हैं कि आप हमारे प्रोडक्ट की मार्केटिंग करो, तो वो क्या है, वो भी मार्केटिंग मैसेज हो जाएगा हमारे लिए एज अ कंज्यूमर अगर हम सोचते हैं। देन हमने कंजप्शन की, कंजप्शन के बाद हमें वो प्रोडक्ट को एक पॉजिटिव रिस्पॉन्ड दिया, देन उससे हमारी परसेप्शन चेंज हुई। अगर वो मेरी स्किन पे कोई इन्फेक्शन छोड़ जाता है या स्किन को पूरी तरीके से स्पॉइल कर देता है, तो क्या हुआ, मेरा नेगेटिव एटीट्यूड बन गया, नेगेटिव परसेप्शन बन गई उस प्रोडक्ट के लिए कि लाइफ में आज के बाद तो ये प्रोडक्ट यूज़ करना ही नहीं है। आप लोगों के साथ भी ऐसा हुआ होगा, आपने कोई प्रोडक्ट यूज़ करके देखा, खुद की स्किन पे यूज़ किया और आपको वो बहुत बेकार लगा, आपकी स्किन में पिंपल्स हो गए या फिर स्किन ब्लैक ब्लैक हो गई, डार्किश आने लग गया, तो आपकी परसेप्शन क्या बनी?
आपकी परसेप्शन दो पर्सन के लिए रॉन्ग बनी, एक वो जिसने आपको रेकमेंड किया था, एक आपको उस प्रोडक्ट के लिए। उस प्रोडक्ट के लिए ये कि आपको वो प्रोडक्ट आज के बाद यूज़ करना ही नहीं है, और परसेप्शन उस पर्टिकुलर पर्सन के लिए भी बनी जिसने आपको रेकमेंड किया था कि हाँ ये मुझे गलत रिकमेंडेशन दे रहा है, ये मेरा अच्छा नहीं चाहता। ये भी हम एक तरीके से सोच सकते हैं। तो ये क्या है, ये सब इंटर रिलेटेड है। यहाँ पे परचेज डिसीजन और मार्केटिंग मैसेज को लिंक किया गया, क्योंकि कहीं ना कहीं हम, हमें कहीं से पता चला तभी तो हमने एक परचेज डिसीजन के स्टेप पर पहुँचे। तो ये भी एक इंटरलिंकिंग प्रोसेस के लिए काम आता है। Here I complete my video. If you like my video, give me a big thumbs up and don't forget to subscribe my channel. Thank you.